स्वागत है आपका हमारे YouTube channel CAREER MITRA पर। मेरा नाम है अंशुल और हम अपनी जो क्विज़ की सीरीज़ है उसको आगे बढ़ाते हैं। और आगे बढ़ाने से पहले मैं हमेशा की तरह आपको बताना चाहूँगा कि आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं और वहाँ पे आपको एक बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी और एक लिंक है, आपको उसको लिंक को देखेंगे और आपको पता चलेगा कि आपको एक हज़ार क्वेश्चंस का हम पीडीएफ दे रहे हैं विद डिस्क्रिप्शन। और मैं आपको इस बात की गारंटी देता हूं कि अगर आप उस डिस्क्रिप्शन, उस पीडीएफ को परचेज़ करते हैं, उसके लिए जाते हैं, तो निश्चित तौर पे आपको आपकी आगामी परीक्षाओं में, कोई भी परीक्षा हो उसमें ज़रूर सफलता मिलेगी और आपको किसी प्रकार की किताब को फॉलो करने की ज़रूरत है ही नहीं, क्योंकि वो सारे क्वेश्चन डिस्क्रिप्शन के साथ हैं। ठीक है, तो इस बात का ओपन चैलेंज है कि उसको अगर आप परचेज़ करते हैं तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आप सारी परीक्षाओं में उत्तीर्ण हो जाएंगे, इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूँ। ठीक है, तो चलिए बिना देर करते हुए, और हाँ आपको मैं बताना चाहूँगा कि आप टेलीग्राम पे इन जानकारी लेने के लिए हमको कॉल कर सकते हैं nine zero two seven two eight one three seven six पे। इसके साथ साथ आप हमें व्हाट्सअप करते हैं सक सकते हैं six three nine five six four nine nine zero one पे। ठीक है, तो चलिए आरंभ करते हैं क्विज़ को। तो देखिए, क्विज़ आरंभ करने से पहले आज एक पहेली है आपके लिए, आपको हमें बताना है, इसका उत्तर मैं इस, इस वीडियो के अंत में दूंगा। पहेली ये है कि आपको पहचानना है कि वो कौन है या वो कौन था जो चंद्रगुप्त प्रथम के उत्तराधिकारी था। उसका नाम जावा पाठ में तनत्रिकमंदका के नाम से प्रकट होता है और उनके दरबार कवि हरिषेण ने चंपू काव्य शैली में प्रयाग प्रशस्ति की रचना की। तो इसका जवाब तैयार रखिए, कमेंट बॉक्स में बताइए और इस वीडियो के अंत में मैं इस सवाल का जवाब आपको बताऊंगा। चलिए क्विज प्रारंभ करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि 1908 में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की एक लंदन में शाखा स्थाप की स्थापना हुई थी। वो स्थापना कहाँ हुई थी? आगा खां किसकी अध्यक्षता में हुई थी? आगा खां की अध्यक्षता में हुई थी, एम ए जिन्ना की अध्यक्षता में हुई थी, अमीर अली की अध्यक्षता में हुई थी या फिर लियाकत अली की अध्यक्षता में हुई थी। तो देखिए, ये जो मुस्लिम लीग की एक लंदन की शाखा थी, इसकी जो स्थापना थी वो आमिर अली की अध्यक्षता में हुई थी। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर थ्री। आगे बढ़ते हैं। मुस्लिम यदि खुश और संतुष्ट है तो भारत में ब्रिटिश शक्ति का महत्व बचाव होगा, ये किसने लिखा था? Herbert Risley, Lord Lytton, W W Hunter या एच एन ब्रेल्सफोर्ड। तो इसका सही जवाब है, ये कथन था डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 1912 ईस्वी में जब राजधानी कलकत्ता से दिल्ली लाई गई, उस समय भारत का वायसराय कौन था? आपके ऑप्शंस हैं Lord Mayo, Lord Lawrence, Lord Minto या लॉर्ड होर्डिंग। तो इसका सही जवाब होगा लॉर्ड होर्डिंग। ठीक है, और 1912 में कौन आया था भारत में जिसने दिल राजधानी जो थी वो कलकत्ता से दिल्ली लाई थी, उसका नाम आप हमें कमेंट बॉक्स पे लिख के ज़रूर बताएं। आगे बढ़ते हैं। ब्रिटिश काल में दिल्ली से पहले भारत की राजधानी क्या थी? कलकत्ता, बम्बई, पटना या लखनऊ? तो सही जवाब होगा कलकत्ता। आगे बढ़ते हैं। दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? 1910 में, 1911 में, 1916 में या फिर 1923 में? इसका सही जवाब होगा कि दिल्ली जो थी वो भारत की राजधानी बनी है 1911 में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दिल्ली में उनके राजकीय प्रवेश के अवसर पर बम फेंका गया था, किसके? लॉर्ड कर्जन के, लॉर्ड मेयो के, लॉर्ड मिंटो के या लॉर्ड होर्डिंग के? तो लॉर्ड होर्डिंग के राजकीय प्रवेश के अवसर पर बम फेंका गया था। ठीक है, क्रांतिकारी जो राजकीय प्रवेश के अवसर पर बम कांड में शामिल नहीं था। अब देखिए सवाल पूछ रहे हैं नहीं था, मास्टर अमीर चंद, भगवती चरण वोरा, भाई बाल मुकुंद या अवध बिहारी। तो इसका सही जवाब होगा भगवती चरण वोहरा, ये शामिल नहीं थे, बाकी अमीर चंद शामिल थे, बाल मुकुंद शामिल थे और अवध बिहारी भी शामिल थे। अगला क्वेश्चन, ब्रिटिश शासन के दौरान बिहार में एक अलग प्रांत का दर्जा किस वर्ष प्राप्त हुआ? बिहार को एक अलग प्रांत का दर्जा कब प्राप्त हुआ? 1905, 1912, 1936 या 1946? तो देखिए 1912 में ब्रिटिश शासन के दौरान बिहार को एक अलग प्रांत का दर्जा प्राप्त हुआ था। ठीक है, दिसंबर 1916 में इंडियन नेशनल कांग्रेस तथा इंडियन मुस्लिम लीग ने एक ही समय अपने अधिवेशन आयोजित किए। कहाँ पे? वो ऐसी कौन सी जगह थी जहाँ दोनों ने एक ही समय आयोजित किए थे? अलीगढ़ में, इलाहाबाद में, लखनऊ में या फिर लाहौर में? तो देखिए दोनों ने एक साथ एक जगह दिसंबर 1916 में लखनऊ में अपने अधिवेशन आयोजित किए थे। 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? अब जो अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता किसने की थी? लाला लाजपत राय, मोतीलाल नेहरू, एनी बेसेंट या एस ए सी मजूमदार। तो इसका सही जवाब है ए सी मजूमदार। सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है ये भी। और हाँ, फिर से कहूँगा कि अपने प्रति ईमानदार रहें। मैं जानता हूँ कि आप ये क्वेश्चंस कर रहे हैं तो पहले आप अपना उत्तर खुद देख रहे होंगे, उसके बाद आप मेरे उत्तर पे जा रहे होंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच प्रसिद्ध समझौते पर हस्ताक्षर कब हुआ? 1913, 1914, 1915, 1916। इसका सही जवाब होगा 1916। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अतिवादियों एवं उदारवादियों के पुनर्मिलन की प्रक्रिया में प्रमुख शिल्पी निम्न में से कौन था? देखिए अतिवादी नहीं है, उग्र जो दूसरी श्रेणी थी वो ये है, और इसके जवाब हैं Annie Besant, M A Jinnah, madam Cama या फिरोज शाह मेहता। तो देखिए इसका सही जवाब होगा एनी बेसेंट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
आगे बढ़ते हैं। तो ये उग्रवादी और उदारवादियों के पुनर्मिलन की प्रक्रिया है जो कि जिसकी मुख्य शिल्पी बनी थी एनी बेसेंट। आगे है, मुस्लिम लीग में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के मध्य किसने समझौता कराया? बीजी तिलक, गोखले, एनी बेसेंट या जवाहरलाल नेहरू? तो इसका सही जवाब होगा बीजी तिलक ने। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कांग्रेस ने प्रथम बार मुस्लिम समुदाय के लिए पृथक निर्वाचन प्रणाली स्वीकार की। ये कौन सा वर्ष था? 1909, 1916, 1931, 1932। इसका सही जवाब होगा 1916। 1916 में कांग्रेस ने प्रथम बार आ, मुस्लिम समुदाय के लिए पृथक निर्वाचन प्रणाली की को स्वीकार किया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन 1916 के लखनऊ के कांग्रेस अधिवेशन के विषय में असत्य है? क्या चीज़, कौन सा इसमें तथ्य जो है वो असत्य है? ऑप्शंस हैं, अंबिका चरण मजूमदार ने इसकी अध्यक्षता नहीं की थी। इस अधिवेशन में उदारवादियों और उग्रवादियों के बीच पुनः मेल स्थापित हुआ था। महात्मा गांधी पहली बार चंपारण के किसानों की समस्याओं से अवगत कराए गए और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए, जो पहला कुछ ऑप्शन है ना, जो पहला कथन है कि अंबिका चरण मजूमदार ने इसकी अध्यक्षता नहीं की थी, ये गलत है, इन्हीं ने अध्यक्षता की थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में महात्मा गांधी को चंपारण के किसानों की समस्याओं से अवगत कराया गया था? वही क्वेश्चन है कि बनारस अधिवेशन 1905, कोलकाता अधिवेशन 1906, सूरत अधिवेशन 1907 या लखनऊ अधिवेशन 1916। तो इसका सही जवाब होगा लखनऊ अधिवेशन 1916। ठीक है, क्वेश्चन घुमा के पूछते हैं वो चीज़ है। आगे बढ़ते हैं। इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच मतैक्य का काल निम्न में से कौन प्रदर्शित करता है? ऑप्शंस हैं 1909 से 1911, 1916 से 1922, 1917 से 1921 या 1940 से 1946। का सही जवाब होगा 1916 से 1922। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि करमचंद गांधी दीवान थे पोरबंदर के, राजकोट के, बंकानेर के या फिर उपरोक्त में सभी के। तो देखिए वो दीवान कहाँ के थे? वो तीनों जगह के दीवान थे। जो करमचंद गांधी थे वो तीनों जगह के दीवान थे। ठीक है, आगे बढ़ते दक्षिण अफ्रीका में रहने की अवधि में महात्मा गांधी ने निम्न में से किस पत्रिका का प्रकाशन किया? उसका नाम था नवजीवन, इंडिया गजट, अफ्रीकनर या फिर इंडियन ओपिनियन। तो देखिए इसका सही जवाब होगा इंडियन ओपिनियन। ठीक है, इंडियन ओपिनियन, ठीक है। और आज का अंतिम प्रश्न, फिनिक्स फॉर्म कहाँ है? सूरतगढ़, एसेक्स, डरबन या फिर कंपाला? तो फिनिक्स फॉर्म कहाँ है? डरबन। और ये क्यों फेमस है इसको हमें लिख के ज़रूर बताइए, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये क्विज़ आपको पसंद आया होगा और इसी तरह से, और आप अपने प्रति ईमानदार रहे होंगे तो इसी तरह से अपना स्वाध्याय करें, खूब आगे बढ़ें, खूब खूब तरक्की करें और स्वस्थ रहें, ठीक है। मिलूंगा अगले वीडियो में। और जाने से पहले आइए उस क्वेश्चन का जवाब देते हैं जो मैंने आपसे स्टार्टिंग में पूछा था। जी हाँ, तो हमने आपसे पूछा था कि वो कौन थे जो चंद्रगुप्त प्रथम के उत्तराधिकारी थे। उनका नाम जावा पाठ में तनत्री कमंदका के नाम से प्रकट होता है और उनके दरबारी कवि हरिषेण ने चंपू काव्य शैली में प्रयाग प्रशस्ति की रचना की। तो इसका सही जवाब मुझे लगता है आप सबने कमेंट बॉक्स में लिख दिया होगा। इसका सही जवाब होगा समुद्रगुप्त, ठीक है। तो ऐसे ही अपने नॉलेज को चेक करते रहिए और रिवीजन करते रहिए। देखिए रिवीजन बहुत ज़रूरी है, कुछ भी आप करते हैं उसको आप रिवीजन ज़रूर करिए, उसकी पुनरावृत्ति एक बार ज़रूर करिए, ठीक है। तो चलिए इसको लाइक, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और इसको शेयर करना ना भूलें और हमारे कमेंट बॉक्स में जाएं और हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं और वहां पे आप उस लिंक को देखें जो आपके लिए हज़ार क्वेश्चंस का पीडीएफ लाया है विद डिस्क्रिप्शन, उसको ज़रूर परचेस करें। और जानकारी के लिए आप हमें टेलीग्राम कर सकते हैं nine zero two seven two eight one three seven six पे कॉल कर सकते हैं। इसके साथ साथ इसके अलावा हमारा व्हाट्सअप का नंबर है six three nine five six four nine nine zero one, ठीक है। तो चलिए, मेरा नाम है अंशुल और मैं फिर से हाजिर होऊंगा नए क्विज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Have a nice day.